इस Gau Mata का कहानी ऐसा है, इसको ब्राह्मण दान के लिए किसी का मरखी क्रिया में लाया गया था और हमारे गांव में दान हो गया, गोपुच्छ तक तर्पण हो गया। उसके बाद इस बेचारी को बहुत परेशान कर दिए मतलब लोग भीड़ में। तब वो छोड़ के दौड़ी दौड़ी पूरा गांव का पांच राउंड दौड़ ली, मतलब बीस तीस किलोमीटर सबको दौड़ा के रख दी। सब दौड़ रहे हैं इसको पकड़ने के लिए। आखिरी में मेरे घर के सामने आ गई और ऐसा जम के खड़ा हुई कि जाने का नाम नहीं ले। कोई पीटे मारे खींचे रस्सी खींच ले, फिर भी जाने का नाम नहीं ले। उसके बाद आ, मेरा पिताजी बाहर निकले और बोलते क्या हुआ, ये यहाँ से जा नहीं रही है, थोड़ा पानी दीजिए, पिलाना है। पानी दिया गया, पानी पीने के बाद फिर भी नहीं जा रही है। तो पिताजी बोले क्या हुआ इसका, देख चेक कर। मैं जाके देखा कि ये नहीं जा रही है। तो जो पंडित जी थे तो वो बोले ऐसा करो, जहाँ पर है थोड़ा फ़ोन दो मेरे को। फ़ोन दिए, बोले आज से ये गाय तुमको दे दिया और तुम्हारे घर से नहीं आना चाहती है। फिर उस दिन से मैं इसे रख लिया हमारे गौशाला में ही। और आप देखिए, इसको खाना दे के अगर भाग जाऊं तो नहीं खाती है। खाना दे के बैठना है, पानी दे के बैठना है, तब जाके ये खाएगी। और इधर उधर का चीज़ कुछ नहीं खाना है, घास नहीं तो पुआल। तो चलिए, अच्छा बात है, Gau Mata पधारी है। अच्छा, आई भी कब? शनि वार के दिन, शनि अमावस्या के दिन, शनि का लग्न होरा में ये आई है। तो शनि बाबा दिए हैं। चलिए गौमूत्र भी कर दिए। देखो इसका कहानी सुना रहे हैं, गौमूत्र भी कर दिए। तो ये हो भाग्य है। और ये आने के बाद हमारा किस्मत भी थोड़ा सा और ज़्यादा जगा हुआ है। हाँ, एक सज्जन, चलिए वो सब बात तो बाद में है, लेकिन बोलते हैं ना गौ माता, गौ भूमि नारी भाग्य होए करत आरी। तो भाग्य में होने से Gau Mata मिलते हैं, भूमि भवन वाहन। तो ये सारे भाग्य का ही खेल होता है। भाग्य में हो तब जाके मिलता है, नहीं तो ढूंढ ढूंढ के परेशान हो जाओ, नहीं मिलते हैं। और ये आने के बाद मेरे को अभी गाड़ी, भूमि, भवन, वाहन का भी मिलने का योग हो गया है ऑलरेडी। और एक सज्जन 500 साड़ी भी दे रहे हैं, लो महाराज गरीबों में बांटना है करके। और अभी कुछ फॉरेनर्स भी उनका कुंडली देखने के बाद वो लोग भी मेरे को बहुत कुछ सहायता किए हैं। तो Gau Mata आए तो बोलते हैं भाग्य खुलता है। तो ऐसे ही आ, मैं इनको प्राप्त करने के बाद बहुत कुछ मिला। और इससे पहले आज से बीस साल पहले एक गाय मेरे को प्राप्त हुई थी छः थन वाली गाय थी वो कामधेनु उसका नाम रखा गया था। जनरली गाय का चार थन होता है उसका छः थन था। वो फ़ोटो आप भी मेरा फेसबुक में होगा है तो और क्या। तो वो आई थी तो डेढ़ करोड़ का प्रोजेक्ट मेरा मिला था। और ये आई तो अभी आ, उसका आंकड़ा तो क्या बताऊँ दिख रहा है करीब करीब साढ़े चार करोड़ का प्रोजेक्ट मूवमेंट होने वाला है। बहुत बहुत बड़ा ट्रेनिंग प्रोजेक्ट का फाइनल हुआ है एस के साथ। तो हो भाग्य है हमारा अगर ये प्रोजेक्ट सैंक्शन हो जाए तो। तो गाय आई तो बहुत सारा काम मेरा खुला हुआ है खुला जो बंद पड़ा था रुका हुआ था। जो धन का भी इधर उधर जो लोग रोक दिए थे अब वो खुलने का भी आसार दिख रहा है। और थोड़ा सा बीमारी भी जैसे बात वगैरह ये सब हाथ पैर का दर्द ये सब भी मैं दिखाऊँ दूर हुआ है। तो इसके साथ मेरा अच्छा है।